हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करेंगे Adani Power और Adani wilmar के शेयर के बारे में। तो देखिए आज वो सेशन था जब दोनों स्टॉक्स के अंदर आपको एक अच्छी तेज़ी बनती हुई देखने को मिली, दोनों स्टॉक्स बढ़िया करते हुए देखने को मिले और जो तेज़ी है वो फिर से स्टार्ट होती हुई देखने को मिली है, खरीदारी है वो फिर से स्टार्ट होती हुई देखने को मिली है, फिर से लौटती हुई देखने को मिली है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात क्या है कि ये जो तेज़ी है वो डेफिनेटली किन लेवल्स तक रह पाएगी, because आप लगातार देख रहे हैं कि Adani Power का जो स्टॉक है वो बार बार 400 के लेवल्स के अंदर ज़रूर एंटर कर जाता है, बट बार बार प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है। तो इस बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं, तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है, तो वीडियो पूरा देखिएगा। फ्रेंड्स अगर आप चैनल से पहली बार जुड़े हो, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। तो दोस्तों आज Adani Power अगर आप देखेंगे एग्जैक्टली लोअर सर्किट, माफ कीजिएगा अपर सर्किट के आसपास बंद होता हुआ देखने को मिला, बट जो क्लोजिंग प्राइस है वो थोड़ी सी एडजस्टेड है। इंपॉर्टेंट बात क्या है कि यहाँ पर स्टॉक के अंदर जो मूव आता हुआ देखने को मिला है वो इसीलिए बहुत बढ़िया है because आज लगातार आपको देखने को मिलेगा कि स्टॉक एक इस रेंज में कंसोलिडेट करने की कोशिश कर रहा था एंड जैसे ही दोस्तों वो रेंज का ब्रेकआउट आता हुआ देखने को मिला, मोस्ट इंपॉर्टेंटली स्टॉक के अंदर यहाँ पर जो तेज़ी आई वो बढ़िया आई और almost near to upper circuit I, right. तो इंपॉर्टेंट क्या है कि अब लास्ट फाइव डेज के अंदर जो ऑलमोस्ट गिरावट हमने विटनेस कर ली थी वो वापस से अब तेज़ी में तब्दील होती हुई देखने को मिल रही है। ये सबसे बढ़िया संकेत यहाँ पर मिल रहा है। लेकिन जैसा मैंने शुरुआत में भी कहा था कि ये बार-बार आपको देखने को मिलेगा गिरावट दिखाता है इन लेवल्स के आसपास आने से। देख, पहले एक बार यहाँ पर आया तो गिरावट दिखा दी, दूसरा यहाँ तक बढ़ने की कोशिश की फिर गिरावट दिखा दी एंड तीसरा अटेम्प्ट दोस्तों मारने की कोशिश कर रहा है। तो ये बात बेहद ज़रूरी है जानने में कि क्या इन लेवल्स पर ये सस्टेन कर पाएगा। अगर सस्टेन कर लिया तो डेफिनेटली देखिए तेज़ी बढ़िया बनेगी, लेकिन अगर सस्टेन नहीं कर पाया तो फिर से वही कंसोलिडेशन यहाँ पर बनता रहेगा। आज दोस्तों Adani Power के लिए बेहद बड़ी खबर है because जो रिपोर्ट है उसके according tycoon Adani to start exporting power from India to Bangladesh. आप समझिए इस खबर का मायने क्या है। देखिए यहाँ पर कंपनी जो है वो स्टार्ट कर सकती है, जो इनकी इलेक्ट्रिसिटी है, जो कोल फिक्स फायर प्लांट है वो ईस्टर्न इंडिया में, इंडिया टू बांग्लादेश में before end of the year यहाँ पर कंपनी जो है वो एनर्जी ट्रांसफ़र करती हुई देखने को मिल सकती है, क्योंकि काफ़ी एनर्जी शॉर्टेज है साउथ एशियन नेशंस के अंदर। एंड इसीलिए दोस्तों यहाँ पर Adani Power लिमिटेड को कमीशन किया गया है 1.6 गीगावाट फैसिलिटी झारखंड स्टेट के अंदर, जो एक डेडिकेटेड ट्रांसमिशन लाइन होगी जो यहाँ पर एक्सपोर्ट चालू करेगी। तो आप समझ लीजिए कि ये बहुत बड़ी खबर है। इंडिया के अंदर तो यहाँ पे काम कर ही रहा है Adani Power, लेकिन अब आपको देखने को मिलेगा जो इनका काम है वो एक्सपोर्ट का भी स्टार्ट होगा ऑफ एनर्जी। सो अनडाउटेडली दोस्तों एक बहुत बड़ा अपडेट आता हुआ देखने को मिला Adani Power के रिलेटेड। एंड I think जो आज की तेजी का कारण भी था वो कह सकते हैं ये थोड़ा बहुत ये न्यूज़ था, because ये न्यूज़ निकल के आई है, बट हाँ तीन घंटे पहले निकल के आई है, बट मार्केट उस पर रिएक्ट कर देगा। तो कल देखना पड़ेगा इस पर रिएक्शन किस प्रकार का निकल के आता है। बट ओवर एंड ऑल अच्छी बात है कि देखिए कंपनी यहाँ पर काम करती हुई देखने को मिल रही है। आपको पता ही है कि देखिए अडानी ग्रुप जो है वो लगातार यहाँ पर फॉरेन कंट्रीज, बेसिकली अगर आप एशिया में देखेंगे तो काम यहाँ पर काफ़ी करता हुआ देखने को मिल रहा है। श्रीलंका में भी आपको देखने को मिलेगा इनके इन्वेस्टमेंट है, और अब आपको देखने को मिलेगा बांग्लादेश में भी एज ए डिप्लोमेटिक आउटरीच जो है वो अपने इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करेंगे। ये अपने आप में खबर निकल के आई है। और आज अगर आप देखेंगे गौतम अडानी जी की, अ, मीट भी हुई थी, तो उन्होंने ये दिखा था कि it is an honour to have met honourable PM of Bangladesh Sheikh Hasina. तो ये दोस्तों आज दिल्ली में मीट हुई थी, बिकॉज आपको पता ही कि देखिए बांग्लादेश की जो प्राइम मिनिस्टर है वो इंडिया आए हुए, तो उनकी मीट हुई थी और इसी मीट में कह सकते हैं कि ये जो डील है वो की गई है। अ, जैसे मैंने कहा शुरुआत में कि अच्छी बात यही है कि कंपनी जो है वो अपना काम है वो आपको बढ़ाती हुई देखने को मिल रही है, not only in India but also in foreign countries as well. So overall अच्छी यहाँ पे खबर आती हुई देखने को मिल रही है, क्योंकि बांग्लादेश याद रखिएगा बहुत ज़्यादा एनर्जी शॉर्टेज सफ़र कर रहा है, क्योंकि जो रशिया इन्वेजन हुआ उससे इनके पास गैस, कोल सर्च सबकी दिक्कतें आने लग गई, और वो याद रखिएगा हेवीली डिपेंडेंट है फॉसिल फ्यूल पे, इंपोर्टेड फॉसिल फ्यूल पे इलेक्ट्रिसिटी के लिए, और उनका एम है कि वो डबल करना चाहते हैं पावर जनरेशन कैपेसिटी बाय 2041। तो उसके लिए यहाँ पर जो दूसरे अल्टरनेटिव्स है वो यहाँ पर ढूंढने की कोशिश कर रही थी बांग्लादेश, एंड डेफिनेटली दोस्तों वही होता हुआ देखने को मिला है। और इसीलिए दोस्तों एक, अ, डेडिकेटेड ट्रांसमिशन लाइन जो है, अ, वो दी जाएगी as a diplomatic outreach to our neighbours. तो ये एक इंपॉर्टेंट खबर है। अब अगर बात करें दोस्तों टारगेट्स के बारे में, तो मुझे लगता है कि Adani power डेफिनेटली इन लेवल्स पर बढ़िया दिखता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अपर सर्किट्स जो आज लगता हुआ देखने को मिला है ऑलमोस्ट, मुझे लगता है कि कल भी शुरुआत में बढ़िया तेजी होगी, बट यही है कि 415 रुपये के लेवल के आसपास किस प्रकार से कारोबार करता है, बिकॉज उन लेवल्स के आसपास गिरावट बनी है। आगे में 432 का लेवल है कि इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, लेकिन अभी जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो है 415 का। 415 रुपये के लेवल को किस प्रकार से कल क्रॉस करता हुआ देखने को मिलता है, उसके ऊपर निगाह होनी चाहिए कि किस प्रकार से मूव आएगा। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट काउंटर के ऊपर जो है इसी ग्रुप का Adani wilmar. तो काफ़ी दिनों के बाद Adani wilmar भी बढ़िया करा, और अब अगर आप देखेंगे तो ज़रूर ये साढ़े चार परसेंट एक महीने में ऊपर दिख रहा है, लेकिन लास्ट फाइव डेज़ के अंदर जो गिरावट थी वो ऑलमोस्ट अब यहाँ पे समअप होती हुई देखने को मिल रही है। आज six ninety three point seven zero पे बंद हुआ है, three point four one percent ऊपर बंद होता हुआ देखने को मिला है। मुझे लगता है कि देखिए Adani wilmar जो है वो अब कुछ दिनों के अंदर बढ़िया करने की शुरुआत जो है वो हो चुकी है आज से, लेकिन आने वाले दिनों के अंदर मुझे लगता है कि यहाँ से स्टॉक बढ़िया करना चाहिए most of the thing, because stock में एक जो मेजर कंसोलिडेशन था वो आपको कंप्लीट होता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड अगर दोस्तों कंसोलिडेशन कंप्लीट हो रहा है तो बिल्कुल तेज़ी बनने की संभावना बनती है। दोस्तों अब अगर आप Adani wilmar को देखेंगे तो आज जो वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली वो भली 33 लाख के नज़दीक है, बट अच्छी बात क्या है कि अभी भी बाइंग जो है वो आखिर में भी बनती हुई देखने को मिली है। Six ninety one point five zero पे इक्कीस हज़ार ऑर्डर्स आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर पेंडिंग है। एंड डिलीवरी की मैं बात करता हूँ तो डिलीवरी ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे चालीस परसेंट के लगभग आती हुई देखने को मिल रही है। बहुत ही जल्द देखिए ये आपको आ, मुझे लगता है कि एएसएम से भी बाहर होता हुआ देखने को मिल जाना चाहिए। अभी स्टेट सेकंड पे बहुत जल्दी निकलता हुआ देखने को मिल जाएगा। एंड डेफिनेटली दोस्तों वो एक बार निकलेगा ना तो यहाँ पे बहुत चीज़ें जो है वो चेंज होती हुई देखने को मिलेगी। लगातार आपको Adani wilmar की मार्केट कैप में तो इजाफा होता हुआ देखने को मिला ही है, ये अपने आप में एक बहुत बढ़िया पॉइंट है। बट यहाँ से और इंक्रीज करता हुआ देखने को मिलेगा Adani wilmar, मुझे ये साफ साफ नजर आ रहा है। अब बात करें अगर इसके टारगेट्स के बारे में तो यही इंपॉर्टेंट है कि सात सौ रुपये के ऊपर जब ये निकलता है तो टिक नहीं पाता है। यानी आपने देखा है कि साढ़े सात सौ रुपये तक गया, फिर वापस से गिरावट आ गई, फिर थोड़ा बहुत तेज़ी करता है, फिर वापस से गिरावट आ जाती है। तो ये एक जोन है जिसके आसपास एंटर किया है, उन लेवल्स को बचा है, क्योंकि अगर दोस्तों एक बार इन लेवल्स को बचाता है फिर यहाँ पर जो तेज़ी है वो डेफिनेटली बनती हुई देखने को मिलेगी, क्योंकि लेवल्स का अपना इंपॉर्टेंट है, जो रेजिस्टेंस है उसको क्रॉस करके उनके ऊपर देखिए बंद होना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बीच में 720 730 रुपये के आसपास हो सकता है कि एक दो बार आपको रेजिस्टेंस देखने को मिले, बट वापस से जो रेजिस्टेंस है वो बेसिकली क्रॉस होता हुआ देखने को मिलेगा। तो मेरे साथ तो ये कि जिनके पास भी होल्ड करिए with a target of rupees seven hundred and fifteen to seven hundred thirty in near short term, मुझे लगता है कि आता हुआ देखने को मिलना चाहिए। थोड़ा बहुत मार्केट अगर सपोर्ट करता है तो यहाँ से साढ़े सात सौ रुपये के लेवल भी काफ़ी दूर नहीं है, मुझे लगता है कि अचीव होते हुए देखने को मिलने चाहिए। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नहीं जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.